Hi guys, welcome to BE BANKER. स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज की वीडियो में मैं हूं Priti mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। तो आज की क्लास होने वाली है ऐसी जिसमें हम लोग सीखेंगे ऐसे वाक्यों की अंग्रेजी जिसमें कोई काम प्रेजेंट में शुरू हुआ और अभी भी जारी है, यानी कि प्रेजेंट में वो शुरू हो चुका है लेकिन अभी भी जारी है, अभी भी काम हो रहा है। तो ऐसे वाक्यों को हम लोग रेगुलर अपनी लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, तो इनका अनुवाद कैसे करेंगे अंग्रेजी में, ये आज हम लोग आज की क्लास में सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त इस बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको जरूर पता लग जाए। इसके साथ ही आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ सीधे सीधे टेलीग्राम के जरिए। टेलीग्राम ऐप पर लिखिए BE BANKER, हम लोग मिलेंगे आपको वहां पर BE BANKER एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से, और आप कर सकते हैं हमें वहां पर ज्वाइन हमारी ई बुक्स, हमारी फ्री कोर्सेज की एक्सेस पाने के लिए, साथ ही साथ पेड कोर्सेज की जानकारी के लिए भी आप इस लिंक के जरिए टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, इस नंबर के जरिए भी टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो अगर कभी आपको किसी वाक्य के अंत में दिख जाए रहा हूं या रही हूं, तो एक तो सीधी सी बात है, ये एक कन-, एक कंटिन्यूटी की फीलिंग देता है, मतलब कोई काम जो है वो अभी भी जारी है, इसकी फीलिंग दे रहा है। तो जब भी आपको किसी वाक्य के अंत में दिखेगा रहा हूं या रही हूं, तो उस वाक्य का अनुवाद कैसे करेंगे, चलिए देखें। तो सबसे पहले उसके स्ट्रक्चर को हम लोग जान लेते हैं। स्ट्रक्चर जो है वो कुछ ऐसा है, I plus M plus verb plus I N G plus O W, यानी कि आई रहेगा, साथ में एम तो रहेगा ही, साथ में वर्ब लगेगा, वर्ब के साथ आई एन जी रह जाएगा, और अदर वर्ड्स अगर वाक्य में हुआ तो, जैसे मैं पढ़ रहा हूं, आई एम स्टडिंग, मैं पढ़ रहा हूं, आई एम स्टडिंग। मैं एक उपन्यास पढ़ रहा हूं, I am studying a novel, मैं एक उपन्यास पढ़ रहा हूं, I am studying a novel. बढ़ते हैं आगे। अगर किसी वाक्य में दिखे आपको रहे हैं या रहे हो, क्या दिखेगा, रहे हैं या रहे हो, तो आपको इस्तेमाल करना है इस स्ट्रक्चर का जो कि है यू वी दे, और इन तीनों के साथ ही लग जाएगा plus are plus verb plus I N G plus other words अगर वाक्य में रहा तो। जैसे you plus are plus verb plus I N G plus O W, we plus are plus verb plus I N G plus O W, they plus are plus verb plus I N G plus O W, ये ऐसे रहेगा। चलिए वाक्य कैसे होंगे ऐसे वाले, इनका इस्तेमाल देखते हैं। आप खेल रहे हैं या तुम खेल रहे हो, यू आर प्लेइंग, तुम खेल रहे हो, यू आर प्लेइंग। हम लोग काम कर रहे हैं, वी आर वर्किंग, हम लोग काम कर रहे हैं, वी आर वर्किंग। वे लोग खरीद रहे हैं, They are buying. तो इस वाक्य से क्या समझ में आ रहा है कि शुरू हुआ है ये काम और अभी भी जारी है, खरीदारी कंप्लीट नहीं हुई है। क्या सीख रहे थे हम लोग? प्रेजेंट में जारी हुआ काम जो अभी भी जारी है। तो जो लोग खरीद रहे थे वो लोग अभी भी खरीद ही रहे हैं, खरीदारी अभी बंद नहीं हुई है, तो वे लोग खरीद रहे हैं, दे आर बाइंग। अगर वाक्य में दिखे रहा है या रही है तो इस केस में क्या करेंगे? तो इसमें स्ट्रक्चर हो जाएगा ही, शी, इट या कोई भी नाम, चाहे लड़की का हो या लड़के का, plus is plus verb plus I N G plus other words, यानी कि ही के साथ भी यही स्ट्रक्चर जाएगा, शी के साथ भी यही स्ट्रक्चर जाएगा, इट के साथ भी और किसी भी नाम के साथ, चाहे वो लड़की का हो या लड़के का। तो he plus is plus verb plus I N G plus other words, she plus is plus verb plus I N G plus other words, it plus is plus verb plus I N G plus other words. और कोई भी नाम लड़की का हो लड़के का हो, दोनों के साथ ही चलेगा। Name plus is plus verb plus I N G plus other words. ये हो गया हमारा स्ट्रक्चर। चलिए अब इनका इस्तेमाल भी देख लेते हैं। वह पढ़ रहा है, ही इज स्टडिंग। वह पढ़ रहा है, ही इज स्टडिंग. वह खाना बना रही है, शी इज कुकिंग. वह खाना बना रही है, शी इज कुकिंग. राजू खेल रहा है, राजू इज प्लेइंग. राजू खेल रहा है, राजू इज प्लेइंग. रानी काम कर रही है, रानी इज वर्किंग. रानी काम कर रही है, रानी इज वर्किंग. यह उड़ रहा है, इट इज फ्लाइंग. यह उड़ रहा है, इट इज फ्लाइंग. अब इस तरीके के वाक्यों को हम लोग कई बार नेगेटिव वाक्य भी तो इस्तेमाल करते हैं, राइट? सिंपल वाक्य तो हम लोग हमेशा नहीं बोलते हैं, हम लोग नेगेटिव वाक्यों का भी इस्तेमाल करते हैं, इंटरोगेटिव वाक्यों का भी इस्तेमाल करते हैं, राइट? तो चलिए अब देखते हैं इंटरोगेटिव वाक्य में कैसे इनका इस्तेमाल होगा। इंटरोगेटिव वाक्य कौन से होते हैं? जो सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो चलिए क्या दिखेगा वाक्य में भाई? आपको दिख जाएगा क्या रहा हूं या रही हूं, और ये जो ब्लैंक दिख रहा है उस ब्लैंक में आपको पता ही है क्या आएगा। उस ब्लैंक में वाक्य का जो एक्चुअल मैटर है वो आ जाएगा। तो इसका स्ट्रक्चर जानना भी बेहद जरूरी है। चलिए स्ट्रक्चर जाने। स्ट्रक्चर में बस बदलाव हुआ है कि आई के पहले एम ने अपनी जगह बना ली। क्यों? क्योंकि सवाल पूछ रहे हैं। स्ट्रक्चर क्या बन गया? Am plus I plus verb plus I N G plus other words. क्या हो जाएगा? उदाहरण देखिए, बेहतर समझ आएगा। क्या मैं काम कर रहा हूं? एम आई वर्किंग. क्या मैं काम कर रहा हूं? एम आई वर्किंग.
क्या रहे हैं या क्या रहे हो, अगर ये वाक्य के अंत में आपको दिखे तो आपको इस्तेमाल करना है इस स्ट्रक्चर का, जहां पर आर जो है वो सब्जेक्ट के पहले आ गया है, यानी कि are you verb plus I N G plus other words, are we verb plus I N G plus other words, are they plus verb plus I N G plus other words. ये आपको दिख जाएगा स्ट्रक्चर। तो आपको इसका अनुवाद इसी तरह, मतलब अगर आपको दिख जाए वाक्य के अंत में रहे हैं या रहे हो, तो इस स्ट्रक्चर का इस्तेमाल करके हम लोग करेंगे अनुवाद। कैसे? क्या तुम खेल रहे हो? आर यू प्लेइंग? क्या तुम खेल रहे हो? आर यू प्लेइंग? क्या हम लोग काम कर रहे हैं? आर वी वर्किंग? क्या हम लोग काम कर रहे हैं? आर वी वर्किंग? क्या वे लोग यहां रह रहे हैं? आर दे स्टेइंग हियर? क्या वे लोग यहां रह रहे हैं? आर दे स्टेइंग हियर? इसके अलावा आगे बढ़ते हैं और जब भी आपको वाक्य में दिखे क्या रहा है या क्या रही है, तो आपको इस्तेमाल कर लेना है इस वाले स्ट्रक्चर का, जो कि है इज प्लस सब्जेक्ट कौन कौन से इसमें इस्तेमाल हो जाएंगे, ही, शी, इट या कोई भी नाम, यानी कि is plus he plus verb plus I N G plus O W, is plus she verb plus I N G plus O W, is plus it plus verb plus I N G plus O W, is plus name, लड़की का हो लड़के का हो doesn't matter, plus verb plus I N G plus other words, दोनों में ही इस्तेमाल हो जाएगा, राइट। तो ये वाला स्ट्रक्चर इज के साथ इज पहले आ जाएगा और ये सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल हो जाएगा। कैसे, चलिए देखिए। क्या वह पढ़ रहा है? इज ही स्टडिंग? क्या वह पढ़ रहा है? इज ही स्टडिंग? क्या वह खाना बना रही है? इज शी कुकिंग? क्या वह खाना बना रही है? इज शी कुकिंग? क्या राजू खेल रहा है? इज राजू प्लेइंग? क्या राजू खेल रहा है? इज राजू प्लेइंग? क्या रानी काम कर रही है? इज रानी वर्किंग? क्या रानी काम कर रही है? Is Rani, is Rani working? क्या यह कार्य कर रहा है? इज इट फंक्शनिंग? क्या यह कार्य कर रहा है? इज इट फंक्शनिंग? बढ़ते हैं आगे और देखते हैं नेगेटिव वाक्यों में कैसे इस स्ट्रक-, इन स्ट्रक्चर को ढालेंगे, मतलब नेगेटिव वाक्यों में कैसे हम लोग इस्तेमाल करेंगे, कैसे अनुवाद करेंगे। तो नेगेटिव वाक्यों में ऑब्वियस सी बात है आपको नहीं का इस्तेमाल तो दिखेगा ही, और क्या दिखना चाहिए वाक्य में? नहीं रहा हूं, नहीं रही हूं। क्या दिखेगा?
नहीं रहा हूं, नहीं रही हूं। स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा? स्ट्रक्चर होगा आई, साथ में लगेगा एम और नॉट। नहीं का इस्तेमाल हो रहा है, नेगेटिव वाक्य की बात हो रही है, तो नॉट का इस्तेमाल तो होगा ही होगा, होगा ना नॉट का इस्तेमाल। तो क्या बन जाएगा भाई ये स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा? I plus am not plus verb plus I N G plus other words, ये इस्तेमाल होगा। कैसे इस्तेमाल होगा चलिए देखते हैं। I am not studying, मैं नहीं पढ़ रहा हूं। I am not studying, मैं नहीं पढ़ रहा हूं। आगे बढ़ते हैं, नहीं रहे हैं या नहीं रहे हो, अगर ये आपको दिखे तो आपको इस्तेमाल करना है structure you we they plus are not plus verb plus I N G plus other words. जैसे आप नहीं टहल रहे हैं, यू आर नॉट वॉकिंग। आप नहीं टहल रहे हैं, यू आर नॉट वॉकिंग। हम लोग नहीं खेल रहे हैं, वी आर नॉट प्लेइंग। हम लोग नहीं खेल रहे हैं, वी आर नॉट प्लेइंग। वे लोग काम नहीं कर रहे हैं, दे आर नॉट वर्किंग। वे लोग काम नहीं कर रहे हैं, दे आर नॉट वर्किंग। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं जब आपको वाक्य के अंत में दिखे नहीं रहा है या नहीं रही है तो कैसे इस्तेमाल होगा। तो सब्जेक्ट हमारे पास है ही, शी, इट या कोई भी नाम, इनके साथ इस्तेमाल होता है इज, तो इज के साथ लग जाएगा नॉट, सिंपल सी बात है। He plus is not plus verb plus I N G plus other words, she plus is not plus verb plus I N G plus other words, it plus is not plus verb plus I N G plus other words. नाम ले लीजिए चाहे कोई भी नाम हो, उसके साथ is not plus verb plus I N G plus other words. ये हो गया स्ट्रक्चर। तो इस्तेमाल देखेंगे, वह नहीं खेल रहा है, ही इज नॉट प्लेइंग। वह नहीं खेल रहा है, ही इज नॉट प्लेइंग। वह खाना नहीं बना रही है, शी इज नॉट कुकिंग। वह खाना नहीं बना रही है, शी इज नॉट कुकिंग। इसके अलावा कई बार हम लोग सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल करते हैं डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव शब्दों का। डब्ल्यू एच वाले शब्दों के ऊपर क्लास अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाइए क्लास को देखिए और आपको समझ आ जाएगा कि कितने सारे डब्ल्यू एच वर्ड्स हैं, उनका कैसा इस्तेमाल आप कर सकते हैं। फिलहाल अभी हम लोग जैसे व्हाट, व्हेन, वेयर ये सारे शब्द होते हैं ना, इनको डब्ल्यू एच वर्ड्स कहते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले स्ट्रक्चर जान लीजिए। W H plus am plus I plus verb plus I N G plus other words, ये हो गया स्ट्रक्चर। यानी कि सबसे पहले डब्ल्यू एच का वर्ड आएगा, फिर एम आएगा, और एम है तो सब्जेक्ट क्या आ जाएगा, मतलब एम के साथ क्या इस्तेमाल होगा, आई, और verb plus I N G plus other words.
मैं काम क्यों कर रहा हूं? Why am I working? मैं काम क्यों कर रहा हूं? Why am I working? अच्छा, अब दूसरे सब्जेक्ट्स की अगर बात करें तो, तो हो जाएगा डब्ल्यू एच प्लस आर, और आर के साथ क्या इस्तेमाल होगा? यू, वी और दे का इस्तेमाल होगा, यानी कि W H plus R plus you plus verb plus I N G plus other words. W H plus R plus we plus verb plus I N G plus other words. W H plus R plus they plus verb plus I N G plus other words. ये हो जाएगा स्ट्रक्चर। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। तुम क्या कर रहे हो? What are you doing? तुम क्या कर रहे हो? What are you doing? तो देखिए क्या हुआ, यहां पर डब्ल्यू एच क्या हो गया, सबसे पहले आ गया डब्ल्यू एच, उसके बाद आर लग गया, फिर सब्जेक्ट में तुम है तो यहां पर यू इस्तेमाल हो गया, कर रहे हो यानी कि डूइंग, तुम क्या कर रहे हो? What are you doing? बढ़ते हैं आगे और देखते हैं डब्ल्यू एच के साथ जब हम लोग ही, she, it या किसी भी नाम का इस्तेमाल करके सवाल पूछना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। तो W H plus is plus he, she, it या कोई भी नाम इस्तेमाल होगा, plus verb plus I N G plus other words, जैसे W H plus is plus he plus verb plus I N G plus other words. W H plus is plus she, क्योंकि she female के लिए इस्तेमाल होता है, plus verb plus I N G plus other words. W H plus is plus it plus verb plus I N G plus other words. W H plus is, उसके बाद कोई भी नाम plus verb plus I N G plus other words. ये हो गया इसका स्ट्रक्चर। और देखते हैं अब इस्तेमाल। वह कहाँ जा रहा है? Where is he going? वह कहाँ जा रहा है? Where is he going? Clear? तो अब आप कहाँ जा रहे हैं, आपको, आपके लिए है अब होमवर्क कि क्या वह जा रहा है। क्या है होमवर्क? क्या वह जा रहा है? तो आपको करना है इसका अनुवाद। जी हाँ, इस क्वेश्चन का यानी कि इस वाक्य का आपको अंग्रेजी में करना है अनुवाद। कॉन्सेप्ट वही है जो आज की क्लास में कराया, और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि इसका जवाब क्या होगा। आपकी सहूलियत के लिए यहाँ पर नीचे अपसाइड डाउन में आंसर दे रखा है, तो आप सबसे पहले तो आंसर को कमेंट करिए और फिर चेक करिए कि क्या आपने सही बनाया। तो डेफिनेटली आपको बहुत मदद हो जाएगी, क्योंकि प्रैक्टिस जो है वो बहुत जरूरी है, राइट? सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। उम्मीद है क्लास बढ़िया लगी होगी, उम्मीद है क्लास समझ आ गई होगी। तो समझ आ गई है तो होमवर्क तो सबसे पहले कर लेना है, राइट? उसके बाद करना है क्लास को लाइक करना है, शेयर नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लीजिए, ताकि इतनी ही आसानी से आप अंग्रेजी सीख सकें। बेल आइकन को भी जरूर दबा लीजिएगा। साथ ही टेलीग्राम पर जुड़ जाइए ताकि आप वहां पर हमारी किसी भी फ्री कोर्स की एक्सेस को पा सकें, ई बुक के बारे में जानकारी पा सकें, पेड कोर्सेज के बारे में पूछ सकें। ये है हमारी बेसिक प्लस स्पोकेन इंग्लिश की फ्री कोर्स और उसकी ई बुक। जी हाँ, कोर्स बिल्कुल फ्री है। ई बुक के बारे में आपको टेलीग्राम पर पता करना होगा। मिनी स्पोकेन इंग्लिश कोर्स यानी कि छोटा पैकेट बड़ा धमाका वाली बात हो गई। इसमें आपको मिल जाता है ऐसी चीज़ें जो आपको अगर ऐसा लगता है कि आपको थोड़ी बहुत अंग्रेजी आती है, बस आपको उसको पॉलिश करने की ज़रूरत है, तो ये कोर्स आप ही के लिए है। तो इसकी फ्री कोर्स अवेलेबल है और इसकी ई बुक के बारे में आप टेलीग्राम पर पता कर सकते हैं। साथ ही इन तीनों किताबों के बारे में भी आप पता कर सकते हैं कि कब आ रही हैं, आपको कैसे मिल सकती हैं। साथ ही अगर आप हमारा कोई भी पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, जैसे कि ये प्रीमियम स्पोकेन इंग्लिश कोर्स जो कि एक कम्प्लीटली पेड कोर्स है, जिसमें आपको सर्टेन गाइडेंस के तहत जो है कोर्स कराई जाती है, आपको डाउट क्लासेस मिलती हैं, आपको होमवर्क दिया जाता है जिसको आपको सबमिट करना होता है और होमवर्क में आपने क्या गलती की है ये भी आपको बताई जाती है। इसके साथ ही ये बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स है, इसके बारे में भी आप जानकारी जो है टेलीग्राम पर प्राप्त कर सकते हैं। बेसिक इंग्लिश रीडिंग की कोर्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स को दिक्कत होती है रीडिंग में, इंग्लिश रीडिंग में दिक्कत होती है और कहीं ना कहीं यही जो है बाधा बनती है इंग्लिश कहने में, इंग्लिश बोलने में। तो ये वाली कोर्स अगर आप करना चाहते हैं तो इसकी जानकारी भी आपको टेलीग्राम पर ही प्राप्त करनी होगी। जब भी आप हमारी किसी भी कोर्स की जानकारी को प्राप्त करने की सोचें, चाहे वो फ्री कोर्स हो या पेड कोर्स, मेक श्योर करें कि आप अंग्रेजी में कोर्स का नाम लिख करके ज़रूर भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि को ये समझ आए कि आप किस कोर्स या किस ई बुक या किस फ्री कोर्स या किस पेड कोर्स के बारे में जानकारी चाहते हैं, ताकि वो आप तक सही समय पर सही जानकारी उपलब्ध करा पाएं। जानकारी मिलने में फिर भी 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई ज़रूर ज़रूर मिलेगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with BE BANKER, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to BE BANKER.